Assalamu alaikum student. I hope you will all right. We are going to start chapter number five और हमारा टाइटल है द मुल्लाज सन मुल्ला का बेटा। ये एक बच्चे के बारे के बारे में स्टोरी है जिसके फादर जो हैं वो मुल्ला डू पियाज़ा हैं। वो उनके पास जो है हर बात का जवाब होता है, लेकिन एक दिन उनका बेटा उनसे ऐसी बात कहता है कि वो स्पीचलेस हो जाते हैं, बोल नहीं पाते कुछ। Now come towards some difficult words. First one is behave. Behave का मतलब होता है आपके बोलने का अंदाज़ या फिर रवैया। To act in an acceptable way, being polite and good tempered, यानी अच्छे तरीके से बात करना। सेकंड है कोर्ट। कोर्ट कहते हैं दरबार को, किसी भी बादशाह का दरबार या फिर एक तरह से अदालत कह सकते हैं। The ministers, officers and officials who attend a king. Decided, decided का मतलब होता है फैसला करना। Made up one's mind. The fourth one is directions. Directions means lines, point in different places, यानी कि हदायत। फिफ्थ है फेमस। फेमस का मतलब होता है नॉन बाय मैनी पीपल, ऐसा शख्स जिसको बहुत लोग जानते हों, यानी काफ़ी मशहूर हो। शॉक्ड। शॉक्ड का मतलब है अपसेट और सरप्राइज्ड, यानी हैरान। स्पीचलेस। स्पीचलेस का मतलब होता है नॉट एबल टू स्पीक, बोलने के काबिल ना रहना या फिर साइलेंट या फिर चुप हो जाना। Last one is troubles. Troubles का मतलब है वरीज एंड प्रॉब्लम्स, यानी कि कोई मुश्किल या फिर परेशानी। Now come towards the story. Over four hundred years ago, चार साल पहले, there lived a king called Akbar. एक बादशाह था जिसका नाम था Akbar. He was such a great king, वो इतना बड़ा बादशाह था, दैट ही वॉज कॉल्ड, कि उसे कहा जाता था एन एम्पीरियर, एक एम्पीरियर। एम्पीरियर जो होता है वो किंग से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है, और उसके पास बहुत ज़्यादा जगह होती हैं। Akbar lived in a huge palace. Akbar एक बहुत बड़े महल में रहता था। इन दिल्ली, दिल्ली में। एट अकबर्स कोर्ट, अकबर के दरबार में, there were many famous people, बहुत से मशहूर लोग थे। देयर वर आर्टिस्ट, जिनमें आर्टिस्ट थे यानी चीज़ें बनाने वाले, एंड म्यूजिशियंस और गाना बजाने वाले, डांसर्स नाचने के लिए, एंड पोइट्स और शायर, and clever scientists and writers और बहुत से चालाक और ज़हीन साइंसदान और लिखने वाले टू वो भी थे।
There was also a very funny man there. वहाँ पर एक बहुत मज़ाहिया शख्स भी था। फ़नी का मतलब होता है बहुत मज़ाहिया, हंसाने वाला शख्स। कॉल्ड मुल्ला do प्याज़ा, जिसका नाम क्या था? मुल्ला do प्याज़ा।